सफल होना चाहते है और आई एस ऑफिसर बनना चाहते है परंतु समझ से हैं कि इनका मन शांत नहीं है मन भटकता है और एक खुद को बदलना चाहते हैं जिसकी पढ़ाई करने की इच्छा नहीं है परंतु खुद को बदलना चाहते हैं पढ़ाई करना चाहते हैं मन बहुत अ जिसे आप कहें कि रामबान तरीका जो है रामबान का ठीक है सफलता के लिए जो रामबान तरीका है वो है प्रयास और अथक प्रयास कम्प्लीक डेडिकेशन तो वर्किंग टोड़्स गोर जो भी लक्ष है उसके प्रती पूरी तरह से डेडिकेट होकर उसके लिए प्रयास करना है यही सफलता का मूल मंतर यह रामबान तरीका है जैसे प्रभु रामचंद्र जी का बान जो है न वो एक बार प्रभु ने अप अपने धनुष्य से उसे त्याग दिया तो अपने गंतव्य तक जाकर पहुंचता ही है उसी प्रकार से जो भी विक्ति अथक प्रयास करता है डेडिकेटेड वे में जो भी विक्ति प्रयास करता है उसका लक्ष उससे जादा दूर नहीं रह सकता लक्ष के आसपास तक पह जलना चाहते हैं हम अपने लक्ष को प्राप्त करना चाहते हैं यह आपकी चाहा बहुत यह सिर्फ आशाब रहने से जगत में हमें फल प्राप्ट नहीं होता आ Happiness रहते हुए प्रयास करने से फल प्राप्ट होता है और जो वेत्ती प्रयास करते हुए मतलब पूरा प्रफर प्रहत्ना करत Ε हुए असफल भी अगर हो जाए फिर भी उसका प्रयास गलत नहीं होता क्योंकि उसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है